हर वो शब्द जिसपे आईएनजी लगा है उसका नाम इंग्लिश ने क्या रख दिया है? जीरंड। है ही कुछ नहीं, एक तरह की वर्ब है, बस वर्ब के नाम अलग अलग रख रखे हैं। जैसे आप सबका स्कूल वाला नाम अलग होता है, घर वाला नाम अलग होता है, दोस्त दोस्त लोग कुछ और भी नाम रख देते हैं, उसके अलावा आपकी हरकतों के हिसाब से भी कुछ नाम अलग रख दिए जाते हैं। तो जैसे एक इंसान के कई नाम है ना, वैसे ही वर्ब के भी कई नाम है। तो जीरंड को माना गया है फर्स्ट फॉर्म पे आईएनजी, और बिल्कुल ऐसे ही प्रेजेंट पार्टिसिपल को भी क्या माना गया है? फर्स्ट फॉर्म पे आईएनजी। पहला कंफ्यूजन तो यही मिटा लेते हैं, नहीं तो हमें पेपर में समझ में ही नहीं आएगा क्वेश्चन पार्टिसिपल का आया है या क्वेश्चन जीरंड का आया है। तो अगर एग्जामिनर आईएनजी फॉर्म को जीरंड बनाना चाहता है तो इसका काम सेंटेंस के अंदर नाउन का होता है। अगर बिल्कुल सीधी भाषा में कहूं तो ऐसी वर्ब जो सेंटेंस में जाके नाउन का काम करने लग जाए उसे इंग्लिश क्या कह रही है? ऐसी वर्ब जो सेंटेंस में जाके नाउन का रोल प्ले करे, नाउन बन जाए, नाउन की तरह एक्ट करे, उसे इंग्लिश ने क्या नाम दे रखा है? जीरंड। अब ये नाउन क्या होता है? किसी भी चीज का नाम। आप जिस नाम से, जैसे मेरे प्रोफेशन का नाम है टीचिंग, मेरा प्रोफेशन है पढ़ाना, क्या हुआ इंग्लिश में? टीचिंग। क्या लगा इस पे? आईएनजी। अब ये मेरे प्रोफेशन का नाम है, यानी किसका काम कर रहा है? नाउन का। और नाउन जब आईएनजी बनता है तो ग्रामर क्या कहती है? यानी टीचिंग इज माय प्रोफेशन में टीचिंग शब्द क्या है? समझे? पक्का समझे? जहां पे भी आप आईएनजी को नाम के तौर पे इस्तेमाल करोगे, कोई कह रहा है कुकिंग इज माय हॉबी, क्या कह रहा है? डांसिंग इज माय हॉबी कहते हैं, सिंगिंग इज माय हॉबी कहते हैं, कुकिंग इज माय हॉबी कहते हैं, तो हॉबी का नाम क्या है? कुकिंग। हॉबी का नाम क्या है? डांसिंग। हॉबी का नाम क्या है? सिंगिंग। आईएनजी वाला शब्द है, नाउन का काम कर रहा है, हॉबी का नाम, इसलिए ग्रामर क्या बुलाएगी? समझे कि नहीं समझे? जीरंड हमारा क्या बन गया बच्चों फिर? ऐसी आईएनजी वाली वर्ब जो सेंटेंस के अंदर जाके किसका काम करने लग जाए? नाउन का। नाउन क्या है? किसी भी चीज का नाम। जैसे परिवार में आपको सन, डॉटर, ब्रदर, सिस्टर कहा जाएगा, यहां क्लासरूम में आपको स्टूडेंट कहा जाएगा। समझे? क्लासरूम में आके आपका नाम बदल गया। बिल्कुल ऐसे ही सेंटेंस में आके जब इसका नाम बदल जाए, नाउन का काम ये करने लग जाए, तो इंग्लिश उसे क्या कहने लग जाती है? जीरंड। क्या हम पक्का समझ गए?